जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। virat kohli ने भारतीय टीम की टेस्ट कप्तानी छोड़ दी और उसके बाद से लगातार कोई ना कोई बात को लेकर उनकी चर्चा हो ही रही है। ऐसे में कई सारे दिग्गज क्रिकेटर हैं जो कि पूर्व क्रिकेटर रह चुके हैं, ऑब्वियस सी बात है, वो लोग अब तरह तरह के बयान कर रहे हैं। ऐसे में कपिल देव का एक बयान सामने आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि अब कोहली को अपना ईगो साइड में रख देना चाहिए। गांगुली वगैरह जैसे क्रिकेटरों ने भी उनको काफ़ी शुभकामनाएं दी हैं। ट्विटर के ऊपर भी एक कैंपेन चला गया चलाया गया भी है कि शेम ऑन बीसीसीआई और बीसीसीआई का हाथ है कोहली की कप्तानी छोड़ने के ऊपर। तो तरह तरह की बातें यहाँ पर हो रही थी, फैंस हैं, फैंस अपनी अपनी थ्योरीज निकाल कर दे रहे थे। अब इन सभी चीज़ों के बीच में पाकिस्तान के क्रिकेटर shahid Afridi का भी बयान निकल कर सामने आया है। जरा समझते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा है। virat kohli ने जब से भारतीय क्रिकेट टीम में टेस्ट मैचों से कप्तानी छोड़ी है उसके बाद से सोशल मीडिया पर अलग अलग प्रतिक्रियाएं देखने को मिल रही हैं। सचिन तेंदुलकर से लेकर शेन वॉर्न तक ने कोहली के भारतीय क्रिकेट में योगदान के लिए उनको सराहा है। इस बीच पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर shahid Afridi की प्रतिक्रियाएं भी आई हैं। उन्होंने कोहली के फैसले पर अपना समर्थन दिया है और उन्होंने कहा है कि virat ने मतलब भर का क्रिकेट खेला है और उन्हें पता है कि क्या सही और क्या नहीं। अफरीदी ने कोहली की तारीफ करते हुए समा टीवी शो में कहा कि मेरे ख्याल से ये ठीक है, virat ने बढ़िया खेला है और टीम का लीडरशिप भी अच्छे से किया है। मुझे लगता है कि ये सही डिसीजन है। एक समय आता है जब आप दबाव मतलब कि प्रेशर को हैंडल नहीं कर पाते हैं और उस वजह से आपकी परफॉर्मेंस पर भी फ़र्क दिखता है। मुझे लगता है कि उन्होंने लंबे समय कप्तानी की है और बहुत अच्छे स्तर की की है। एक बल्लेबाज के तौर पर यह सही समय है कि क्रिकेट का आनंद लिया जाए। उल्लेखनीय है कि इससे पहले virat kohli के भारतीय टेस्ट टीम की कप्तानी से इस्तीफा देने के बाद भारत के पूर्व कप्तान और दिग्गज खिलाड़ी कपिल देव ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि कोहली काफ़ी दिनों से दबाव में दिख रहे थे, अब उन्हें अपनी ईगो साइड में रखकर नए कप्तान के अंदर में खेलना होगा। मिड डे से बातचीत में उन्होंने कहा था कि मैं virat kohli के टेस्ट कप्तानी छोड़ने के फैसले का स्वागत करता हूं। टी ट्वेंटी की कप्तानी छोड़ने के बाद से ही वो बुरे दौर से गुजर रहा है। वो बीते कुछ दिनों से काफ़ी तनाव में भी नजर आ रहा है, इसलिए इंडिपेंडेंट रूप से खेलने के लिए कप्तानी छोड़ना एक विकल्प था, इसलिए उन्होंने इसको चुना है। बता दें कि शनिवार को virat ने भारतीय टेस्ट टीम की कप्तानी से अपना इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने टीम के पूर्व कोच रवि शास्त्री और सपोर्ट स्टाफ को धन्यवाद देते हुए कहा था कि इस गाड़ी के इंजन वही लोग थे और उन्हीं के कारण टेस्ट क्रिकेट में भारत और आगे बढ़ा। virat kohli ने आखिरी में महेंद्र सिंह धोनी को भी धन्यवाद देते हुए कहा था कि उन्होंने उनमें विश्वास जताया और उन्हें इस लायक समझा कि वो भारतीय क्रिकेट को आगे लेकर जा सकें। अब देखिए, virat kohli जैसा क्रिकेटर जब कप्तानी छोड़ता है तो बातें तो कई तरह की होती हैं और इसीलिए बातों का दौर और लंबा चलने वाला है। अभी वनडे सीरीज शुरू होने वाली है और सुनने में ये भी आ रहा है कि भाई रोहित शर्मा भी अगली सीरीज में भारतीय टीम से जुड़ने वाले हैं, तो एक बार फिर से बातों का जो बाजार है वो गर्म हो चुका है। लेकिन ऐसे में shahid Afridi का जो समर्थन निकल कर सामने आया है वो कहीं ना कहीं ये संकेत भी देता है कि वो भी उल्टी चप्पल मारने की दौड़ में लगे हुए हैं और किसी तरीके से ब्लेम गेम को कहीं ना कहीं आगे बढ़ा रहे हैं कि कोहली के ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर था, इसीलिए उसने कप्तानी छोड़ दी। आपके क्या विचार हैं इस बारे में मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।